हेलो, नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. तो हम वीडियोस की सीरीज में बात कर रहे थे ब्रिटिश टाइम पे हायर education के डेवलपमेंट के बारे में। आज हम बात करेंगे Macaulay Minute 1835 के बारे में। Macaulay Minute को समझने के लिए एक पूरी कहानी सी है, उसके सिनेरियो जो उसका उस टाइम पे था उसके बारे में। तो वो अगर हमें समझ आ गई तो हमें macaulay minute में कुछ ज़्यादा याद रखने वाली चीज़ें नहीं हैं। तो इसको अगर हमें शुरुआत करें कहानी की तो 1828 से लेके 1835 तक गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे विलियम बेंटिक। और ये हमें पता होना बहुत ज़रूरी है कि गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जो होता था वो हेड होता था एग्जीक्यूटिव काउंसिल का। और विलियम बेंटिक ने क्या किया कि ये जो लॉर्ड मैकाले थे इनको लो मेंबर अपॉइंट किया। ये जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी इसका फर्स्ट लो मेंबर जो है वो लॉर्ड मैकाले थे। ये क्वेश्चन competitive exam के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि who was the first law member of executive council of India, तो वो थे लॉर्ड मैकाले। अब इनसे जो है लॉर्ड मैकाले से विलियम बेंटिक ने एक सलाह मांगी कि जो चार्टर एक्ट 1830, 1813 है उसके क्लोज 43 के बारे में आपका क्या कहना है। अब जो क्लोज 43 है वो क्या था, उसके अकॉर्डिंग स्टेट ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी इसको मिनिमम एटलीस्ट 1 लाख रुपए जो है हर साल देने थे education के लिए, इंडियंस की education के लिए। तो अब विलियम बेंटिक का कहना था कि ये जो 1 लाख रुपए, क्योंकि वो ग्रांट जो है वो पेपर पे तो बोल दिया था कि देना है मिनिमम, लेकिन वो ग्राउंड लेवल पे नहीं आया था। तो इसी बारे में जो है सलाह, सलाह मांगी उन्होंने मैकाले से। इसीलिए मैकाले ने उस सलाह के रूप में एक डॉक्यूमेंट दिया जिसको Macaulay Minute बोलते हैं। लॉर्ड बेबिंगटन मैकाले जो है इनका पूरा नाम था। इस डॉक्यूमेंट में जो उन्होंने बताया उससे जो है सेटल डाउन हो गया कॉन्फ्लिक्ट जो कि एंग्लिसिस्ट और ओरिएंटलिस्ट के बीच में था। अब इन एंग्लिसिस्ट और ओरिएंटलिस्ट क्या होते हैं, इनके बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट था वो क्या था, तो जो एक्चुअल बोन ऑफ कंटेंशन था, जो एक्चुअल कॉन्फ्लिक्ट था वो था इंग्लिश को लेके, क्योंकि एंग्लिसिस्ट का मानना था कि जो education इंडियंस को दी जाए वो इंग्लिश में और यूरोपियन साइंसेज के बारे में दी जानी चाहिए। ओरिएंटलिस्ट का मानना था कि इसकी ज़रूरत नहीं है, बल्कि जो ब्रिटिशर्स हैं जो कि पॉपुलेशन में इंडियंस के कंपैरिजन में कम हैं और वो यहाँ रहते हैं हमारे देश में आके, तो ओरिएंटलिस्ट का कहना था कि उनको जो है इंडियन लैंग्वेज और कल्चर के बारे में जानना चाहिए। उस टाइम पे बहुत सारे ओरिएंटलिस्ट इंस्टीट्यूशंस भी होते थे जिनको सरकार जो ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसकी तरफ से थोड़े बहुत फंड्स आते थे उस पर काम करने के लिए, इंडियन कल्चर पे काम करने के लिए। तो ये दो व्यू थे, जैसे आज के टाइम पे लेफ्ट विंग राइट विंग है, वैसे ही ये दो थॉट प्रोसेस थे।
अब जो एंग्लिसिस्ट थे उसमें और ग्रुप्स आ जाते हैं कि ये ग्रुप्स क्यों हैं, क्योंकि मान लो आपका एंड रिजल्ट, आपकी थिंकिंग में आप रिजल्ट कुछ चाह रहे हो लेकिन आपके रीजन अलग अलग हैं। तो ये जो लिबरल्स, इवेंगलिकल्स, यूटिलिटेरियन और मिशनरीज जो हैं वो अलग अलग ग्रुप थे, जिनका मेन जो मानना था, मेन जो थिंकिंग थी वो इंग्लिश लैंग्वेज में पढ़ाई होनी चाहिए, ये वाली थी, लेकिन इनके रीजंस अपने अपने थे। मिशनरीज जो हैं वो ग्रुप्स होते थे, ऑर्गेनाइजेशन होती थी जिसको 1813 के चार्टर एक्ट में अलाउ कर दिया था कि वो इंडिया में आए और अपना क्रिश्चियनिटी को जो है फॉलो स्प्रेड कर सकते हैं। तो जैसे ही यहाँ पे 1813 के बाद उनको आना अलाउ हुआ तो उनका क्या रीज़न था इंग्लिश को सपोर्ट करने का, क्योंकि क्रिश्चियनिटी जो है उसके जो प्रिंसिपल्स हैं, बाइबल जो है वो इंग्लिश में है। तो अगर ब्रिटिश ये इंडियंस को इंग्लिश नहीं आती होगी तो वो कैसे कन्विंस करेंगे अपना कन्वर्जन करवाने के लिए इंडियंस को, क्योंकि कोई भी जो आप रिलीजन फॉलो करते हैं तो आप चाहेंगे कि दूसरा इंसान भी वही रिलीजन को फॉलो करे, उसकी थिंकिंग भी उन्हीं चीज़ों के ऊपर हो। हिंदू लोग चाहेंगे कि मुस्लिम जो हैं वो हिंदू में कन्वर्ट हो जाएं, मुस्लिम उल्टा चाहेंगे। तो ऐसे ही मिशनरीज जो हैं वो इंडियंस को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्जन करना चाहते थे। और सिर्फ इंडियंस को नहीं, मिशनरीज का एक बहुत बड़ा मोटो था कि पूरे अर्थ पे जो जो हमारा संसार है पूरा का पूरा, जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं सब पे सिर्फ क्रिश्चियनिटी जो है वो रिलीजन होना चाहिए। तो इसके लिए वो भरपूर कोशिश में लगे हुए थे, जिसके लिए उनका रीजन था इंग्लिश का सपोर्ट करने का। यूटिलिटेरियंस जो थे, जिनमें सबसे ऊपर नाम आता है जेम्स मिल का, ये बहुत क्रिटिकल थे, इनकी थिंकिंग जो है वो बहुत क्रिटिकल थी इंडियन कल्चर को लेके। तो इसीलिए जो है बेसिकली हम बोल सकते हैं इनको इंडियन कल्चर जो है पसंद नहीं था, वो जो ट्रेडिशंस थे वो पसंद नहीं थे, जिसकी वजह से ये एजुके वेस्टर्न education को जो है सपोर्ट करते थे। तो ये भी इनका रीज़न जो है वो अलग हो गया मिशनरीज से। इसके बाद अगर हम इवेंगलिकल्स की बात करें, जिसमें सबसे ऊपर नाम आता है चार्ल्स ग्रांट और विलियम सॉरी विल्बरफोर्स का, विलियम विल्बरफोर्स। इन दोनों का नाम जो है इवेंगलिकल्स में सबसे ऊपर आता है। तो इवेंगलिकल्स का क्या मानना था, इनका रीजन क्या था इंग्लिश को सपोर्ट करने का? They were pretty much convinced from the ideas of Christianity, यानी जो सुपीरियर जो क्रिश्चियनिटी में जो आइडियाज हैं, उनके प्रिंसिपल्स हैं, ये उनसे सहमत थे, इसलिए ये भी चाहते थे इंग्लिश जो है वो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन होना चाहिए। लिबरल्स का अपना व्यू था कि अगर आप जो है दूसरी लैंग्वेज में भी पढ़ाई करेंगे, अगर इंग्लिश जो है मीडियम होगा तो एक रैशनल लॉजिकल थिंकिंग डेवलप होगी। तो इन सब का रीज़न अलग अलग था, इसीलिए लेकिन इनका जो एंड पॉइंट था वो इंग्लिश था, इसीलिए इनका एक ग्रुप था जिसको एंग्लिसिस्ट ग्रुप बोलते हैं, और ये इनका व्यू था। ओरिएंटलिस्ट का अपना मानना था, ओरिएंटलिस्ट का मानना था कि ब्रिटिशर्स जो हैं वो इंडियन कल्चर, लोकल लैंग्वेजेस के बारे में जाने। तो इसी को लेके जो वेलेस्ले थे, स्पेलिंग चेक कर लेना एक बार। जो वेलेस्ले थे Lord Governor General of India 1800 में, उन्होंने क्या किया था, फोर्ट विलियम कॉलेज जो है कैलकाटा में ओपन किया था। अब इस कॉलेज में क्या किया जाता था कि जो ब्रिटिशर, जो ब्रिटिश ऑफिसर्स जो है सर्विस में अपॉइंट होने से पहले जो उनका प्रोबेशन पीरियड होता था, उस टाइम पे इस कॉलेज में उनको जो है इंडियन कल्चर और इंडियन education के बारे में पढ़ाया जाता था, ताकि वो कम्युनिकेट कर पाए। अगर उनको उनकी लैंग्वेज आती होगी तो वो कम्युनिकेशन का जरिया जो है इंडियंस से, क्योंकि काम तो इंडियंस के बीच में ही करना है ना उन्हें, वो ऑफिसर तो वहीं अपॉइंट हुए हैं, तो इसलिए जो है इसमें सिखाया जाता था। इससे ये चीज़ प्रूव होती है कि ओरिएंटलिस्ट या जो इंडियन कल्चर को सपोर्ट कर रहे हैं वो सिर्फ इंडियंस नहीं हैं, वो जो है ब्रिटिशर्स भी थे कुछ लोग। ऐसे ही एंग्लिसिस्ट में भी जो है जो इंग्लिश को सपोर्ट कर रहे हैं उनमें भी सिर्फ ब्रिटिशर्स नहीं थे, कुछ एक इंडियंस भी थे जिनको जो लिबरल्स हों या यूटिलिटेरियन हों, वो उनके अपने आइडियाज़ थे। तो अब हम बात करते हैं मैकाले के व्यू की कि मैकाले का क्या सोचना था इस पूरे मुद्दे के ऊपर। मैकाले का क्या कहना था कि Indian learning is inferior than European learning. Macaulay European learning को जो है सुपीरियर मानते थे, इंडियन लर्निंग जो है उनको अनहोली लगती थी, उनको अच्छी नहीं लगती थी जो है इंडियन वो थे, क्योंकि यहाँ पे जो ट्रेडिशंस थे, जो बैरियर्स थे, वो पसंद नहीं थे उनको। तो उन्होंने जो है इस व्यू के अंडर डाउनवर्ड इनफिल्ट्रेशन थियरी दी, क्योंकि उनसे मांगा गया था ना यहाँ पे ओपिनियन कि वो पैसे दिए जाने चाहिए या नहीं। तो मैकाले ने बोला कि लिमिटेड रिसोर्स जो है गवर्नमेंट के खर्च होने चाहिए, और वो जो लिमिटेड रिसोर्स आप खर्च कर रहे हो वो आप इंग्लिश मीडियम इंस्ट्रक्शन में, इंग्लिश इंस्ट्रक्शंस में आप जो है पढ़ाइए, लेकिन एक स्मॉल ग्रुप को पढ़ाइए। ज़रूरी नहीं है कि आप मास education दे रहे हैं, मास education की कोई ज़रूरत नहीं है कि आप सब इंडियन नेटिव्स को पढ़ा रहे हैं। आप एक क्लास रेडी कीजिए। इनका मोटो था एक क्लास क्रिएट करना जो सिर्फ ब्लड और कलर में जो है इंडियंस हों, बाकी उनकी थिंकिंग, उनके ओपिनियन, उनका इंटेलेक्ट, उनके मोरल्स, वो सारे के सारे ब्रिटिशर्स होने चाहिए। तो उन्होंने ये क्लास डेवलप करने के लिए डाउनवर्ड इन्फिल्ट्रेशन थियरी दी। डाउनवर्ड का क्या मतलब है कि जैसे मान लो आपके घर में कोई पढ़ा लिखा इंसान है या किसी फील्ड, एक पर्टिकुलर साइंस फील्ड में है, तो आपको एटलीस्ट साइंस फील्ड के बारे में आइडिया होगा, वो आप तक पास ऑन तो होगी ना थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन। तो वैसे ही ये डाउनवर्ड जो है, मतलब आप एक क्लास को पढ़ाइए, धीरे धीरे वो अपने आप जो है सब में फैल जाएगी, फिल्टर आउट हो जाएगी, सबके पास चली जाएगी। तो आपको सब इंडियंस को पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, गवर्नमेंट के लिमिटेड रिसोर्स खर्च कीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है इतने पैसे देने की। ये जो है मैकाले ने अपनी थियरी में बोला, और यही जो है डाउनवर्ड इन्फिल्ट्रेशन थियरी है जिसके बारे में macaulay minute में बात की गई थी। मैकाले ने क्या किया, 1835 में ये जो डॉक्यूमेंट था ये विलियम बेंटिक को सौंप दिया। और इसी के साथ अगला हम जो पढ़ेंगे, अब विलियम बेंटिक ने जो है क्या किया, ये सब चीज़ें जानने के बाद वो हम पढ़ेंगे बेंटिक्स प्रोक्लेमेशन में।
प्रोक्लेमेशन यानी घोषणा, यानी इसके बाद बेंटिक ने क्या फैसला लिया, तो उसके बारे में हम जो है नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Inculcate Learning को। Thank you so much for watching.